Good morning friends. The brave little kite, Katherine Pyle जी ने लिखे हैं कि the great the brave little kite. तो आज ही हम जो है इसी पोएम को जो है हम देखेंगे कि पोएम क्या बोलता है हमें। The brave little kite बोल रहा है कि I never can do it the little kite said. छोटा सा जो पतंग है वो कहता है कि मैं नहीं कर सकता। As he looked at the other high over his head, क्यों नहीं कर सकता? जब वो आसमान की तरफ देखा तब वो बोला कि नहीं, मैं नहीं कर सकता। I know I should fall if I try to fly. मुझे पता है मैं गिर जाऊंगा अगर मैं कोशिश भी किया उड़ने के लिए। ये हर एक हर एक बच्चे की कहानी है, हर एक इंसान की कहानी है, कुछ करने से पहले वो डरता है। तो यहाँ पर वही है, छोटा सा का, छोटा सा जो काइट है, छोटा सा जो पतंग है, वो उड़ने से पहले डर रहा है, जबकि उसका डेस्टिनी उड़ना ही है। क्योंकि आपको सक्सेस तभी मिलेगा जब आप कुछ करोगे, नहीं करोगे तो कुछ सक्सेस नहीं मिलेगा। तो वही वो बोल रहा है, try said the big kite, only try. यहाँ पर बिग का, यहाँ पर जो बड़ा सा एक पतंग है वो बोल रहा है कि कोशिश करो, सिर्फ कोशिश करो। और I fear you never will learn at all. और मुझे लग, क्योंकि मुझे डर लगता है कि अगर तुम कोशिश नहीं करोगे तो तुम ये कभी नहीं करोगे, कभी नहीं कर पाओगे। अगर कोशिश ही नहीं कर, करोगे, अगर आपको तैरना है और अगर आप पानी से डरते हो तो कैसे आप सीखोगे? तैरना ही नहीं सीख पाओगे, ज़िंदगी भर किनारे पे बैठे रहोगे। ऐसे ही पतंग को कहा कह रहे हैं कि तुम्हें कोशिश करना चाहिए, एक बार कोशिश करो, सिर्फ कोशिश करो, और कोशिश करो तभी तो सीखोगे। But the little kite said I am afraid I will fall. मुझे डर लगता है कि मैं गिर जाऊंगा। क्यों कहता है ऐसे गिर जाऊंगा? The big kite nodded, oh well good bye. Nodded मतलब, नोडेड मतलब होता है सर हिलाना, हवा पे सर हिलाने को नोडेड कहते हैं। Oh well good bye, I am off. And he rose towards the tranquil sky. बोले कि ठीक है, अगर तुम सर हिलाते हुए कहा, बड़ा सा जो काइट है, बड़ा सा जो पतंग है, उन्होंने सर हिलाते हुए कहा कि ठीक है, कोई बात नहीं, अगर तुम नहीं उड़ना चाहते हो तो कोई बात नहीं, तो मैं चलता हूँ, गुड बाय, बाय बाय, मैं चलता हूँ। And he rose towards the tranquil sky. Tranquil मतलब क्या? ट्रैंक्विल मतलब है शांत, शांत सा आसमान की तरफ, शांत शांत सा आसमान की तरफ वो चल दिया। क्यों चल दिया? क्योंकि यहाँ पर जो बड़ा सा काइट है, बड़ा सा जो पतंग है, वो खुद को एक मेंटोर की तरह यहाँ पर दिखा रहा है कि जो मेंटर है, जब वो जो बड़ा भाई होता है, जो कोच होता है, जो टीचर होता है या जो पेरेंट्स होता है, जो कभी कुछ मुश्किलात में अगर कोई आप फंस जाते हो, आपको करने से डर लगता है, तो वो करके दिखाता है कि देखो मैं कर पा रहा हूँ, कितना आसान है ये, तुम भी कर पाओगे, चलो कोशिश तो करो। तो ये जो है बिग काइट जो है यही दिखाने के लिए वो उड़ गया कि देखो मैं उड़ सकता हूँ और आराम से उड़ सकता हूँ, ये कोई बात ही नहीं है, तुम भी कर सकते हो। Then the little kite's paper straight at the side. ये देखते उसका जो पेपर है वो कप कपाने लगा, हिलने लगा। And trembling he shook himself free for flight. And trembling मतलब, ट्रेम्बलिंग मतलब होता है कांपना, ट्रेम्बलिंग मतलब है कांपना, डर से, डर के मारे कांपना। ही शूक हिमसेल्फ, शूक मतलब भी कांपना होता है, हिल हिल हिलाना होता है, हिमसेल्फ फ्री फॉर फ्लाइट, और खुद को कांपते हुए खुद को, उसने खुद को उड़ान के लिए, फ्लाइट मतलब उड़ान के लिए, उड़ान भरने के लिए खुद को तैयार कर लिया। चलो ठीक है, अब वो बड़ा सा काइट तो कर सकता है, चलो मैं कर सकता हूँ क्या। First wrinkling and frightened, wrinkling मतलब क्या होता है, घूमना। जब छोटा सा आप, आप, जब कभी भी आप पतंग उड़ाए होंगे तो देखना कि पहले उठते थोड़ा सा वो घूमता है, लेफ्ट साइड या राइट साइड थोड़ा सा घूमता है, फिर धीरे धीरे ऊपर उठता है, फिर घूमता है, फिर उठता है, इस तरह से। First wrinkling and frightened, wrinkling मतलब होता है घूमना, एंड फ्राइटेंड मतलब डरते हुए, डरते हुए वो घूमा। Then brave grown, फिर जो क्या हुआ, उसने जो है, जो है उसको ब्रेव ग्रोन हुआ, मतलब धीरे धीरे वो ऊपर उठने लगा। Up up he rose through the air alone, वो ऊपर धीरे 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 ऊपर उठने लगा, एयर में, उस बात, वो वायु में, वो एयर में वो धीरे धीरे ऊपर उठने लगा, अकेला ही ऊपर उठने लगा। Till the big kite looking down could see the little one rising steadily, जब तक कि वो बड़ा सा पतंग नीचे देखते हुए ये देख रहा था कि वो छोटा पतंग जो है एकदम स्टेडीली, तेजी के साथ ऊपर उठ के आ रहा है। Then how the little kite thrilled with pride, और जो छोटा सा जो पतंग था वो मतलब गर्व से एकदम रोमांचित हो गया। And as he sailed with the big kite side, as he sailed, sailed मतलब क्या, हवा में तैरना। As he sailed with the big kite side, जो बड़ा सा पतंग के पास जो वो उड़ रहा था, तो ये देखते हुए वो रोमांचित हो गया और गर्व से भर गया वो। While far below he he could see the ground, while far below बहुत ही नीचे उस ग्राउंड को जहाँ से, उस मैदान से जहाँ से उठ के आया था, वहाँ पर देखा कि वो जो है कितना छोटा सा वो मैदान दिख रहा है एकदम। And the boys like small spots moving around, and the boys like small spots moving round. जो है, जो बच्चे थे जो खेल रहे थे वहाँ पर, वो लोग क्या है कि एकदम छोटा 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 बिंदु की तरह लग रहा है और लिटिल स्मॉल स्पॉट्स लग रहा है, छोटा सा बिंदु की तरह लग रहा है और वो लोग इधर उधर घूम रहा था। मतलब इतना ऊपर चला गया कि वो सबको नीचे बिल्कुल छोटा सा वो बिंदु की तरह लग रहा था, छोटा सा डॉट की तरह लग रहा था। They rested high in the quiet air, जो शांत शांत की हवा, शांत से हवा, शांत के वायु में वो लोग रेस्ट कर रहा था, आराम से बैठे मतलब वहाँ पर सेल कर रहा था। And only the birds clouds and clouds were there, only and only the birds and clouds were there. सिर्फ वहाँ पर कौन था? बर्ड्स मतलब पंछी और क्लाउड मतलब मेघ, क्लाउड मतलब बादल था। तो सिर्फ बादल और पंछी ही वहाँ पर था। मतलब इतना ऊपर चला गया कि सिर्फ जहाँ पर सिर्फ बादल और पंछी उड़ सकता है। Oh how happy I am, the little kite kite cried. मैं कितना खुश हूँ, यहाँ से अपना आनंद से, उससे जॉय, आनंद से जो है, हैप्पीनेस से जो है वो चिल्ला उठा कि वो मैं कितना खुश हूँ। And all because I was brave and tried. और सिर्फ ये उसके लिए हुआ क्योंकि मैं साहसी बना और मैं कोशिश किया। तो इस पूरे पोएम का एक ही मतलब है कि आप कोशिश करोगे, आप आगे बढ़ोगे तो जो है आप कुछ कर पाओगे। हर एक इंसान जो कोशिश करता है वही आगे बढ़ता है। Thank you very much. आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए अगर ये आपको अच्छा लगता है तो। हम इसके क्वेश्चन और आंसर्स को लेके बहुत ही जल्द आएंगे और thank you, thank you very much.